Hello my dear friends, मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं wealth pool. दोस्तों, आज की इस video में हम जानेंगे कि Delivery में Shares Sell हुए हैं या नहीं, ये कैसे जानेंगे। Video के बीच में आपको ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए जाएंगे जो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने से बचाएंगे। तो दोस्तों, Video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, Video को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, नहीं तो आप इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस कर दोगे। तो चलिए बिना किसी देरी के Video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि आप बिगनर हो और आपके छोटे से छोटे सभी पॉइंट्स को क्लियर किया जाएगा। दोस्तों, Delivery का मतलब लॉन्ग टर्म तक शेयर्स को होल्ड करके रखना है। Delivery के शेयर्स को आप आज बाई करके आज के दिन को छोड़कर भविष्य में कभी भी सेल कर सकते हैं। आप चाहे अगले दिन शेयर सेल करो या एक साल बाद या दस साल बाद सेल करो, तीनों कंडीशंस Delivery में ही काउंट होगी। Delivery में शेयर्स कैसे बाई या सेल करते हैं ये जानने के लिए आई बटन में दिया गया Video देखिए, इससे आपको अच्छे से स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझ में आ जाएगा। उस Video में बाई करने से लेकर सेल करने तक बताया गया है, लेकिन आज की इस Video में शेयर सेल करने के बाद की सभी जानकारी को डिस्कस करेंगे। मैंने यहाँ फेडरल बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर सेल किए हैं। शेयर सेल होने के बाद केवल आज के दिन ही शेयर्स ऑर्डर्स में शो होंगे। ऑर्डर्स में ये दो पोजीशन आते हैं, एक तो पेंडिंग ऑर्डर्स और दूसरा पोजीशंस। जो शेयर सेल हो गए हैं वह ऑर्डर्स पोजीशंस में शो होंगे और जो शेयर्स अभी तक सेल नहीं हुए हैं वो शेयर्स इस पेंडिंग ऑर्डर्स में शो होंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, शेयर सेल हुए हैं नहीं ये कैसे पता करें? तो आपको यहाँ नेट क्वांटिटी माइनस में शो होगी। जितनी क्वांटिटी माइनस में शो होगी उतने ही शेयर्स आपके सेल हो चुके हैं। यहाँ करंट प्राइस शो होगी और यहाँ एवरेज प्राइस शो होगी। एवरेज प्राइस क्या होती है ये जानने के लिए आई बटन में दिया गया Video देखिए। उसके बाद यहाँ गेन या लॉस होगा। गेन का मतलब यहाँ प्रॉफिट है और लॉस का मतलब तो आप जानते ही हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप Delivery में शेयर सेल करते हैं तो शेयर सेल करने के बाद यहाँ लॉस और गेन हर सेकंड चेंज होता रहेगा। आपको ये देखकर परेशान होने की जरूरत नहीं है। या लॉस और गेन जो हर सेकंड चेंज होगा वह आपका प्रॉफिट या लॉस नहीं है। या प्रॉफिट या लॉस तो आपको जानकारी देता है कि शेयर सेल करने के बाद प्राइस कितनी ऊपर या नीचे गई है। यहाँ थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जिस प्राइस पर आपने शेयर सेल किए हैं उस प्राइस से ऊपर अगर करंट मार्केट प्राइस जाती है तो लॉस होगा, अगर सेल प्राइस से नीचे करंट मार्केट प्राइस जाती है तो यहाँ प्रॉफिट शो होगा। इसका मतलब यही है कि अगर आप अब शेयर सेल करते तो आपको इतना प्रॉफिट या लॉस होता। और यहाँ टोटल लॉस या टोटल गेन भी आज के दिन जब तक मार्केट चलता रहेगा तब तक यह प्राइस भी चलती रहेगी। लेकिन इंट्राडे और फ्यूचर एंड ऑप्शंस की ट्रेड लेने पर यह प्रॉफिट या लॉस हर सेकंड चेंज नहीं होगा, यह पूरे दिन फिक्स रहेगा। दोस्तों, इतनी डीप अंडरस्टैंडिंग आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। ये अंडरस्टैंडिंग ओनली एक्सपीरियंस से आती है और इतनी डिटेल से आपको कोई नहीं बताएगा। Video में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो comment करके जरूर बताइएगा। दोस्त, इस चैनल पर आपको ऐसे ही वीडियोस मिलेंगे जिससे बिगिनर्स को शेयर मार्केट की बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो। कंटेंट अच्छा लगा हो तो Subscribe जरूर कीजिएगा।
ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाते रहने के लिए लाइक करके हमारा उत्साह जरूर बढ़ाइए। और हाँ, वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ आपको टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिलेगी। अगर आपको शेयर मार्केट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आए तो आप वहाँ अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। बिल्कुल बेसिक तरीके से कैंडल स्टिक पैटर्न सीखना चाहते हैं तो Instagram पर हमें फॉलो कर सकते हैं। अगर आप अपने ब्रोकर के हिडन चार्जेस से बचना चाहते हैं तो बेस्ट ब्रोकर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्त, मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही पावरफुल इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। Thanks for watching.